Hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सब? All India video lecture series में आपके साथ हूं मैं आपका मित्र मनमोहन जोशी, और आज मैं आपको negotiable instrument act 1881, परक्राम्य लिखत अधिनियम 1881 अ, से इंट्रोड्यूस करवाने जा रहा हूं। My medium of communication will be bilingual. मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको समझाता चलूंगा और आप चीज़ों को समझते चलिए। कुछ बातें आपके सामने स्लाइड में आएंगी, कोशिश ये करेंगे कि दोनों ही स्लाइड्स आपको हिंदी और इंग्लिश में मिलती रहें ताकि आपको नोट्स बनाने में आसानी हो। तो जब हम बात करते हैं negotiable instrument act 1881 की, तो इसमें शब्द आते हैं। एक शब्द है नेगोशिएबल, एक शब्द है इंस्ट्रूमेंट और एक है एक्ट। तो ये 1881 1881 का लॉ है। इसका मतलब समझिए कि इसकी भाषा जो है लैंग्वेज ओरिएंटल है, पुरानी भाषा है इसकी, और इसको समझना जो है थोड़ा सा टफ हो जाता है, इसीलिए क्योंकि अगर आपके पास में प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस नहीं है, अगर आप बिल ऑफ एक्सचेंज के बारे में नहीं जानते हैं, प्रैक्टिकली आपने देखा नहीं है, तो आपको समझने में थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है। तो कोशिश ये करूंगा कि रिलेवेंट, अ, सेक्शन जो है उसको आपको, अ, प्रेजेंट एक सिनेरियो में समझाता चलूं मैं और आपके लिए क्लियर करता चलूं। तो इसमें जो वर्ड आया है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, जिसका, अ, अ, हिंदी में मतलब है परक्राम्य लिखत, इसकी परिभाषा हमें मिलती है सेक्शन 13 में, और वो डेफिनेशन क्या है मैं आपके लिए रीड आउट कर दूं हिंदी इंग्लिश दोनों में, फिर मैं आपको समझाता हूं। और इसके साथ ही हमको समझना चाहिए what is negotiation, जिसके लिए हिंदी में शब्द है परक्रामण। तो सेक्शन 14 और सेक्शन 13 को बैक टू बैक समझते हैं, फिर आगे चलते हैं ये समझने के लिए कि इस एक्ट में क्या है और इसकी कार्य योजना, what is the work plan of the particular act including the object of the particular act. Section 14 reads as negotiation means when a promissory note, bill of exchange or check is transferred to any person so as to constitute the person the holder thereof, the instrument is said to be negotiated. जबकि वचन पत्र, विनिमय पत्र या चेक किसी व्यक्ति को ऐसे अंतरित कर दिया जाता है कि वह व्यक्ति उसका धारक हो जाता है, तब वह लिखित परक्रामित कर दी गई है, ऐसा कहा जाता है। Section 13, negotiable instrument. A negotiable instrument means a promissory note, bill of exchange or check payable either to order or to bearer. तो आपने अभी सुने सेक्शंस हिंदी और इंग्लिश में। इन सेक्शंस को सुन के समझ में क्या आता है? कुछ भी नहीं समझ में आ रहा, तो मैं आपको समझाऊं तो डेफिनेशन जो है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट यानी परक्राम्य लिखत की, वो डेफिनेशन नहीं दे रखी है सेक्शन 13 में। सेक्शन 13 में सिर्फ बताया गया है कि कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट, ये शब्द है यहां पर मैं लिखत, और लिखत का मतलब होता है एनी डॉक्यूमेंट, दस्तावेज आप मान के चलिए आम बोलचाल में। तो एनी इंस्ट्रूमेंट, ये जो इंस्ट्रूमेंट है जिनमें प्रोमिसरी नोट आते हैं, बिल ऑफ एक्सचेंज आता है और चेक आता है। ये तीनों ही नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट यानी कि परक्राम्य लिखत कहे जाते हैं। सेक्शन 13 ये कहता है, सेक्शन 14 ये कहता है कि ट्रांसफरी जो है उसे होल्डर बन जाना चाहिए, अंतरीति धारक हो जाए। अब आपको यह समझना पड़ेगा ये होल्डर क्या है, तो आपको जाना पड़ेगा सेक्शन 8 और सेक्शन 9 में, जहां होल्डर और होल्डर इन ड्यू कोर्स के बारे में जानकारी है। तो होल्डर क्या है मैं आपको आसानी से समझा दूं। ऐसा व्यक्ति जो अपने नाम से उस इंस्ट्रूमेंट को पोजीशन में रखने का अधिकारी है, कब्जे में रखने का अधिकारी है, और जो उस इंस्ट्रूमेंट में, उस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में जो अमाउंट लिखा हुआ है उसको रिकवर करने के लिए उसको वसूल करने का अधिकार रखता है। दो बातें समझने की जरूरत है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं कि मैंने एक चेक ड्रॉ किया, चेक लिखा और उस चेक को मैंने आ, अपने अकाउंटेंट को दे दिया, यह कह के कि मेरे अकाउंट में पैसे डलवा देना, इस अकाउंट, इस चेक को मेरे अकाउंट में डिपॉजिट करवा देना। तो वो चेक तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, हाँ वो परक्राम्य लिखित है, लेकिन क्या ये जो ट्रांजैक्शन है ये नेगोशिएशन है? तो यहां पर मैं चेक तो ट्रांसफर हुआ वन हैंड टू अनदर, लेकिन क्या मेरा अकाउंटेंट उसका होल्डर बन गया है? बिल्कुल नहीं। यहां मेरा अकाउंटेंट जो है वो बेयरर है, जिसे कहते हैं वाहक, और वो चेक कहां जमा करवाएगा? मेरे अकाउंट में। ना तो वो अपने नाम से पोजीशन में रख सकता है उसे, पहली बात, और ना ही उसमें जो अमाउंट लिखा हुआ है वो मुझसे वसूल कर सकता है, दोनों ही नहीं कर सकता वो, समझना। तो हम कहेंगे नेगोशिएशन नहीं हुआ है। ध्यान से समझिए, नेगोशिएशन का मतलब ट्रांसफर नहीं होता। नेगोशिएशन का मतलब ऐसा ट्रांसफर होता है जिसमें ट्रांसफरी जो है वो होल्डर बन जाए, धारक बन जाए। ये कब होगा? जब मैंने एक चेक लिखा मेरे अकाउंटेंट के नाम पर, उसको दे दिया, वो चेक उसकी सैलरी का है, जैसे ही वो चेक उसके हाथ में गया तो हम कहेंगे कि वो नेगोशिएटेड हुआ, परक्राम्य हो गया। तो तीन तरह के इंस्ट्रूमेंट हमारे पास में हैं, एक है चेक, एक है बिल ऑफ एक्सचेंज और एक है प्रोमिसरी नोट। तो इन इंस्ट्रूमेंट को रेगुलेट करता है हमारा negotiable instrument act 1881। Total 17 chapters और 148 सेक्शंस में, जिसमें कि एक शेड्यूल, एक अनुसूची भी है, ये सब मिलकर वेरियस प्रोविजंस करते हैं इन इंस्ट्रूमेंट की लीगैलिटी के बारे में, इनकी वैधानिकता के बारे में। हम इस लेक्चर सीरीज में समझेंगे negotiable instrument act की एक एक धाराओं को। एक आम जो जनता जानना चाहती है उसका संबंध सिर्फ और सिर्फ चेक से होता है। कई लोग जानना चाहते हैं चेक डिसऑनर हो जाए तो क्या करें, और इसका रिलेशन है negotiable instrument act के चैप्टर 17 से, सेक्शन 138 से, जिसमें कि लेटेस्ट अभी अमेंडमेंट हुए हैं फर्स्ट ऑफ सितंबर 2018 में। तो लेटेस्ट केस लॉज और जजमेंट्स के साथ में मैं बताऊंगा आपको प्रोमिसरी नोट के बारे में, बिल ऑफ एक्सचेंज के बारे में और चेक के बारे में। अगर आप एडवोकेट हैं तो आपको जानना ही चाहिए, क्योंकि चेक डिसऑनर के मामले बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं कि इसमें नोटिस कैसे भेजा जाता है, नोटिस कैसे बनाया जाता है, आर्ग्यूमेंट कैसे होते हैं, ये सब मैं बताऊंगा। और अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपको जानना ही चाहिए, क्योंकि promissory note, bill of exchange और चेक बिजनेस ट्रांजैक्शन के लिए एसेंशियल हैं।
अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल जानना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जुडिशियल एग्जामिनेशन हैं जिनका पार्ट है हमारा negotiable instrument act 1881। तो जुड़े रहिए अपने फेवरेट चैनल Vidhik Shiksha से और जानते रहिए देश दुनिया के कानून को, स्पेशली इस सीरीज में negotiable instrument act के बारे में। तो आज के लिए इतना ही, जल्दी ही जुड़ते हैं अगले लेक्चर में। Bye bye.